Very Good Afternoon to all my Dear Students आज की Labor Welfare की क्लास में हम लेबर वेलफेयर की रेलेटेडनान के आता है वो पढ़ रहे हैं इस Younet में आपके पास Two Topics हैं लेबर वेलफेयर और लेबर एड्मिनिस्रेशन लेबर वेलफेयर के रैलेटेड़ क्लासमें हम्ह work आता है श्रम संगठन जो है वो ये कहता है कि ऐसी सुविधाएं जैसे ऐसी सेवाएं और सुविधाएं जैसे सुववस्ते जलपान ग्रह, विश्राम ग्रह, मनुरंजन सुविधाएं, घर से कारे स्थल तक और कारे स्थल से घर तक आवगमन की सुविधाएं तता अन्य ऐसी पारिशम्ता में वृध्धी होती है श्रम कल्यान की परिभाशा में समिलित की जाती है तो लेबर वेलफेर क्या है लेबर वेलफेर वो सारी सुविधाएं हैं जो अभी मैंने आपके सामने रीड करी है जो की एंप्लोयर प्रोवाइड करता है तुदा वर्कर्स और एंप्लोईस अंतर राष्ट्रिय श्रम संगठन जो है वो ये कहता है कि भोजन की विवस्था जो इकाई के भीतर की गई हो या अन्यंत विश्राम या मनोरंजन की सुविधाएं तथा जहां सामाने आवागमन के साधन विक्सित ना हो वहाँ श्रमिकों को आवागमन की सुविधाएं प्रदान करना आधी बातें इसमें सम्मिलित करनी चाहिए अब हम देखते हैं क्या नीड है क्या अवश्रक्ता है लेबर वेलफेर वर्क करने की पहला पॉइंट हम देखते हैं कि बहुत-बहुत बड़े-बड़े उध्योग पती हैं और उनकी उधारता का फल यह नहीं माना जाता है हम यह कहते हैं कि यह जो लेबर वेलफेर को वो काम कर रहे हैं वो उधारता के कारण नहीं करते हैं यह श्रमिकों को संतुष करने के लिए एक आवशक शस्त्र समझा जाता है यह मानसिक में नैतिक स्वास्त में वृद्धी करना वे सामाचिक बुराईयों को दूर करता है श्रम बदली वे अनूपस्थिती की जो दर होती है जो rate of absentism होती उसको कम करता है और ध्योगिक शान्ती बनाये रहता है किसी तरीकी के हड़ताव या तारी दाला बंदी होने की संभावनाई जो होती ही वो कम हो जाती है कारे में व्यक्ति की रूची रहती है उसके सामाचिक दृष्टी भी जो होती है उसके लिए भी ये लापधायक माने गए है अब हम देखते हैं इसका क्या उफदेश है लेबर वेलफेर वर्क जो है उसका क्या उफदेश है सबसे पहले यहां आशिक रूप से मानव के लिए कार्य है श्रमिक की श्रम्ता तता श्रमिक पूर्ती में वृद्धी करता है और उससे जो संगठन प्रवर्ती जो होती करने की दिशा में लाब्दायक माना जाता है उसको ऑर्गनाइजेशन से अटैच्मेंट होता है इसकी वज़े से वे श्रमिकों में उत्तरदायत्य की भावना जापरित करने में सहाइता प्रदान करता है अब हम देखने टाइपस ओफ लेवर वेलफेर वर्क क्या है टाइपस को हमने हमने टोटल थ्री पार्ट्स में डिवाइट किया है पहला है इंटर्नल और एक्स्टर्नल वर्क जिसे हमन बोलते हैं आंत्रिक वे बहाय कारे सेकिंड है रोजगार की दशा संबंदित वे रहन सेनी की दशा संबंदित कारे और थर्ड आता है अनिवारे एवं एचित कारे इंटरनल और एक्स्टरनल कारे की बात करें तो उसके अंदर जो कार खाने के अंदर यहां कारे किया जा ओसके अंदर जिस जगें? जाईख को उक्षी देते हैं जैसे दुर्गतना की शतिपूर्टी शिशू ग्रह की वैस्था जलपान की वैस्था स्नान करने तथा कपड़े दोने की वैस्था सुरक्षा की उपाये जैसे चलने वाली मुख्य मशीन पर धकन मशीन से मतलब यह सारी अगर सुविधाएं वहाँ पर दी जाती है internal तो वो होती है internal functions और external की बात करें जो कारखाने से बाहर की होती है जैसे आने जाने की सुविधा, मनोरंजन सुविधा, खेलकूद, sectionic सुविधा, पुस्तकाले, वाचे नाले ये सारी सुविधा है सेकंड पॉइंट देखते हैं रोजगार की दशा संबंदित या रहन सेहन की दशा संबंदित कारे जिसके अंदर श्रमिकों के रहन सेहन की दशा संबंदित कारे के रूप में किया जाता है प्रतम श्रेणी में से तत्य सम्मिलित किये गए हैं जो कारे से संबंदित होते हैं जैसे कारे के घंटे, मस्दूरी, सवेतन चुटी, विश्राम अवकाश उन्हें देना, स्वास्त वे सुरक्षा रोजगार की निरंतर्ता एवं इस्त्री, श्रमिक एवं कम आयू की जो बच इसके लिए एक्ट बनाए गए हैं जैसे की बागान श्रमिक अधिनियम 1951, खान अधिनियम 1952, कोईला खान श्रमिक कल्यान कोश अधिनियम 1957, करमचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948, कोईला खान भविश्य निधी कोश अधिनियम 1948, करमचारी भविश्य निधी कोश अधिनि 1952 तो यह थे टाइपस ऑफ लेबर वर्क अब देखते हैं स्वास्त संबंदी थर्ड आर्थिक कारे और फोर्ट आता है सामान्य कारे पहले में वातावरण से रिलेटेड स्वास्च वातावरण प्रोवाइट करना इससे रिलेटेड स्कोप रहता है इसका सैयंत्रू सचता पेजल जलपान ग्रे अन्य जैसे पुस्तकाले वाचनाले ये सारी चीज़े आती है सेकिन शारेरिक में मांसिक जैसे कारखाना के स्वास्त केंद्र है महाँ पर और शधाले है इस्त्रीवे शशु कल्यान के लिए महाँ पर कारे किया जा रहा है श्रमिक मनोरंजन है शिक्षा संस्कृतिक कारे क्रमादी किये जा रहा है थरड आता है आर्थिक जिसकों बोलते हैं सहकारी समीतिया उसके अंदर होती है सस्ति दुकाने होती है जहां पर उनको कम दरों पर जो चीजें वो मिल जाती है बचत योजनाय उनके लिए बनाई जाती है अन्य सेवाएं भी सम्मिल देब और लास्ट आता है सामानी जिसे आवासिय, पारिवारिक, कल्यान, सलहकारी, सेमाय, सामजिक, सुरक्षा ये सबी चीज़े इसके अंदर इंप्लूट करी जाती है अब है नेक्स आता है एजेंसी की अगर हम बात करें तो एजेंसी को हमने टोटल थ्री पार्ट में डिवाइड करा है पहला है welfare work done by employer जो अब हाना इसके अंदर ये माना जाता है कि किसी व्यक्ति या एजेंट के द्वारा ये कारे किया जाएगा तो पहला है जो employer करता है employer क्या करता है जैसे जैसे अगर बांदिये सूती वस्तर उध्योग है तो उसके अंदर वो शिशू हेतु स्कूल आवास व्यवस्ता अध्यन यात्राएं कुष्टी प्रतियोगिता ये करवाता है लोहे एवं इसपात उध्योग है तो उसमें चिकि लेबर वेलफेर से लेलेटेड विश्राम ग्रह है स्वास सुधार केंद्र है बंदर गावे गोदी उध्योग है उसमें अगर आप नित्यू चोड बीमारी व्रिध्या वस्ता के कारण अगर कोई समिस्या उत्पन हुई है बागा उध्योग खानन उध्योग तो ये employer यहा केंद्र में स्ट्रमिक वार्त विवार्ब विचार वीमर्श सामुक वारता संगूश्टियां बैठक अध्यान केंद्र हैं उनके समाज चीज़ा कख्षाएं होती हैं मनोरंजन के कारीक्रम होते जिनको आयोजित करती है जो अनुशुची जाती की लड़किया है उनके है कल्यान कारी जो हर एक स्टेट ने अपने यहां कल्यान केंद्र खोल रखे हैं कुछ में तो यह नंबर बहुत जादा है और कुछ में बहुत कम है और वहाँ पर उनके जो केंद्र है वो अलग-अलग तरीके की जो लेबर वेलफेर वर्क है वो तड़ती रहती है फिर इसके अंदर आएटेम्स आफ लेबर वेलफेर वर्क अब लेबर वेलफेर वर्क क्या एटेम्स आते हैं इसके अंदर सबसे पहले working condition से related कारे की दशाये इं प्रूफ करनी है ventilation अच्छा होना चाहिए temperature control में रहना चाहिए lighting पूरी होनी चाहिए तो अच्छता बनी है तो उने अवकाश मिलना चाहिए सचालेव्य मूत्रा लेट्रींस एं ई उरिनल्स होने चाहिए प्रोपर उनकी क्लीनिन भी होनी चाहिए, डिंकिंग वॉतर होना चाहिए, बाथिं ये व़ाशिंघ फैसिलिटी जोनी चाहिए, विश्राम के अंदर काउंट होती है अब आपका ये जो टॉपिक है वो आज यहीं खतम हो रहा है आपका इंपोर्टेंट कोश्चन जो बनता है इसके अंदर है वाट इस लेबर वेलफेर से आप क्या समझते हैं सेकें एक्स्पेंड ऑब्जेक्टिव और स्कोप अफ लेबर वेलफेर अगर इससे रिलिडिट आपको कोई भी क्वेश्चन या कोई कोरी है कोई चीज समझ नहीं आई है तो आप मुझे पूछ सकते हैं इसके जो नोट्स है वो मैं आपको शेयर करूंगी आप उस नोट्स को पढ़ें अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो पूछे थांक्यू स क्यों आपको को में आपको साहते हैं खूछे हैं मक्त क्ने कोई पूछ चार छूछेयर को हैं मैं उससे बाखें ऑ.'